Welcome to MPR that is medical product reviews. आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप एक एलर्जिक इंडिविजुअल हैं, allergic respiratory disorder, allergic bronchitis, allergic rhinitis से परेशान हैं तो। फ्रेंड्स, एलोपैथी में इन सभी प्रॉब्लम्स का जो सोल्यूशन है वो है anti allergic medicine and mast cell stabilizers medicine. Anti allergic वो मेडिसिन होती हैं जो कि एलर्जी होने के बाद यूज करी जाती हैं और जो कि एलर्जी को दबा देती हैं, <clears throat> जैसे कि सिट्राजिन, लीवोसिट्राजिन, फैक्सोफेनिडीन। और मास्ट सेल स्टेबलाइजर वो मेडिसिन होती हैं जो कि एलर्जी होने ही नहीं देती, जैसे कि मॉन्टीलुकास्ट। इसके कुछ ब्रांड्स मार्केट में मॉन्टेयर, मॉन्टीकॉप नाम से भी फेमस हैं। इसलिए एलोपैथी में allergic respiratory disorder, allergic bronchitis, allergic rhinitis या और एलर्जिक कंडीशंस में सिर्फ यही मेडिसिन दी जाती है। और प्रॉब्लम यह है, जब तक ये मेडिसिन दी जाती है तब तक एलर्जी दबी रहती है, जैसे ही मेडिसिन बंद करी जाती है एलर्जी दोबारा होना शुरू हो जाती है। आज मैं आपको एक ऐसी आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में बताने जा रहा हूं जिसमें ये दोनों ही प्रॉपर्टी जो कि एंटी एलर्जिक और मास्ट सेल स्टेबलाइजर्स है, लेकिन वो मेडिसिन फिर भी आयुर्वेदिक है। दोनों मेडिसिन, दोनों तरह क्वालिटी होने के बाद भी ये मेडिसिन आयुर्वेदिक मेडिसिन है। इसका नाम है ब्रिसॉल। टैबलेट इसके अंदर 60 एक डिब्बी के अंदर होती है और ये हिमालय ड्रग्स फार्मास्यूटिकल्स की है, जिसके लिए आप इस पर भरोसा भी कर सकते हैं। और इसकी कॉस्ट एक सौ दस रुपये एक बॉक्स के लिए होती है। और इस एक इसकी मैं टैबलेट दिखा दूं आपको। टैबलेट्स इसके अंदर कुछ इस तरीके की होती है और 60 टैबलेट्स एक डब्बी के अंदर होती है। इसके अलावा कंपनी टैबलेट्स के अलावा इसको सिरप फॉर्म में भी बनाती है। अगर आप देखें तो ये 100 एम एल का एक सिरप है। 100 एम एल सिरप के अंदर कंपनी एक कंटेनर भी प्रोवाइड करती है जो कि 2.5, 5 और 10 एम एल को मेजर करने के लिए होता है। और इसकी कॉस्ट सिर्फ sixty five rupees for hundred M L bottle है। आप देखें तो ये इसके अंदर सभी आयुर्वेदिक मेडिसिन पड़ी हुई हैं, कोई एलोपैथिक मेडिसिन इसके अंदर एडेड नहीं है। तो ब्रीसॉल एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है अगर आप एक एंटी एलर्जिक और mast cell stabilizers medicine use कर रहे हैं एलोपैथिक में, और तो उसको शिफ्ट करके ब्रीसॉल पे आप शिफ्ट हो सकते हैं, जिससे कि आप इसको अगर लंबे टाइम तक भी यूज करें तो कोई आपको नुकसान नहीं होगा, क्योंकि एंटी एलर्जिक और मास्ट सेल स्टेबलाइजर्स अगर आप एलोपैथिक यूज करते हैं लंबे टाइम तक तो वो आपके लिए बहुत हार्मफुल हो सकती है। आप देखिए ब्रीसॉल के अंदर सिरप के अंदर आपको एक लीफलेट भी मिलता है जिसे आप पढ़ सकते हैं और इसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। ब्रीसॉल में सारी ही आयुर्वेदिक मेडिसिन हैं, जैसे तुलसी, वसाखा, त्रिकुटा, आंवला और जितनी भी मेडिसिन हैं ये सारी ही इनके अंदर जो प्रॉपर्टीज हैं वो natural antihistaminic, mast cell stabilizers, bronchodilator, anti tissue, mucolytic, anti microbial, anti inflammatory और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी वाली सारी मेडिसिन हैं। इसलिए यह कहना गलत नहीं होगा कि ब्रीसॉल एक रामबाण की तरह काम करती है एलर्जी कंडीशंस के अंदर।
अगर हम इसकी डोज के बारे में पढ़ें तो ब्रीसॉल टैबलेट की डोज बच्चों के लिए एक से एक टैबलेट सुबह, एक टैबलेट शाम है और बड़ों के लिए दो टैबलेट सुबह, दो टैबलेट शाम है। और ब्रीसॉल सिरप की अगर हम डोज देखें तो पाँच से दस एम एल बच्चों के लिए पाँच से दस एम एल यानी one to two teaspoonful twice a day यानी सुबह शाम, पाँच से दस एम एल सुबह शाम है बच्चों के लिए, और बड़ों के लिए टू टी स्पून फुल यानी दो टी स्पून फुल यानी दस एम एल सुबह शाम है। आप टैबलेट या सिरप में से दोनों में से कोई भी ऑप्शन चूज कर सकते हैं। तो इसके साथ साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूंगा कि इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, इसका कोई ड्रग इंटरेक्शन भी नहीं है। ड्रग इंटरेक्शन मीन्स अगर कोई आप साथ में ड्रग ले रहे हैं तो ऐसा ना हो कि वो ड्रग इसके साथ इंटरेक्ट करके कोई हार्मफुल इफेक्ट पैदा करे, तो ऐसा भी कोई ड्रग इंटरेक्शन नहीं है। इसमें साफ साफ लिखा हुआ है no clinical significant drug interaction has been reported, कोई स्पेशल वार्निंग भी नहीं है और प्रिकॉशंस भी नहीं है। तो मैं आपको ये बताऊं कि अगर आप एंटी एलर्जिक्स और mast cell stabilizers like montelukast, levocetirizine के कॉम्बिनेशंस अपनी एलर्जी को दबाने के लिए यूज कर रहे हैं तो उससे आप आयुर्वेदिक ऑप्शन पे बड़े आराम से, जो कि एक ब्रीसॉल आयुर्वेदिक ऑप्शन है आपके पास, इस पे बड़े आराम से शिफ्ट हो सकते हैं और अपनी एलर्जी को कंट्रोल में कर सकते हैं। ये आपको लंबे टाइम तक यूज करने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा और ये allergic rhinitis, allergic respiratory disorders और ब्रोंकाइटिस के बारे में जो मेरी इन्फॉर्मेशन है ये आपको अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को आप शेयर करें। अगर आप एक हेल्दी इंडिविजुअल भी हैं तभी भी मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को ऐसे किसी इंडिविजुअल तक शेयर, को शेयर करें जो कि इस किस्म की प्रॉब्लम्स को फेस कर रहा हो, ताकि उसको ये इस मेडिसिन की इंफॉर्मेशन मिले और वो इस मेडिसिन को यूज करना शुरू करे। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।